Bigg Boss 18 time god task. चलिए बात करते हैं आज के एपिसोड की कि आज के एपिसोड में क्या कुछ हुआ। किस तरीके से करणवीर परेशान हो रहा है कि उसके साथ के जो लोग हैं वो समझ ही नहीं रहे हैं कि यहाँ गेम चल रहा है। अब देखो करणवीर का यहाँ परेशान होना बिल्कुल बनता है। पहले तो खुद करणवीर ने गेम को बड़ी लाइटली लिया और अब जब वो थोड़ा एक्टिव हुआ है, जब उसको थोड़ा नज़र आने लग गया है कि अरे मेरे साथ हो क्या रहा है, तब उसको ये नज़र आ रहा है कि ओ भाई अभी तो बहुत देर हो चुकी है, क्योंकि जो मेरे साथ लोग हैं वो लोग भी यही हैं कि वो भी बड़े ढीले से हैं और उनमें शिल्पा जी नंबर वन पे हैं और कहीं ना कहीं चुम भी सही और गलत में फंस जाती है और वो डिसीज़न नहीं ले पाती है कि क्या सही है क्या गलत है। नहीं, सही और गलत के चक्कर में फंस के वो कई बारी गलत को भी सही बोल देती है और सही को भी गलत बोल देती है, तो ऐसा होता है। अब वो करण कंटिन्यू शिल्पा जी को समझा रहा है कि अरे शिल्पा जी कर क्या रही हो, आप डिसाइड तो करो, आपने कल किसी को भी नॉमिनेट नहीं किया। यही बात तो हम भी कह रहे थे कि शिल्पा जी ने किसी को भी नॉमिनेट नहीं किया। Rajat से उनको इतनी प्रॉब्लम है लेकिन फिर भी उन्होंने Rajat को नॉमिनेट नहीं किया। तो शिल्पा जी तो वाकई में क्या इतनी भोली हैं, क्या इतनी आ, उनको समझ नहीं आती चीज़ें? मुझे ये थोड़ी चीज़ें कम हजम होती हैं कि शिल्पा जी इतनी भोली हैं। लेकिन आज जिस तरीके से Karan के समझाने पे वो बार बार कह रही थी कि Karan मुझे समझ नहीं आ रहा, हाँ तू बोल रहा है तो मुझे लग रहा है कि ऐसा होना चाहिए था, हाँ मैंने क्यों नहीं किया। तो शिल्पा जी हर बारी आप गलती करती हैं और गलती के बाद जब आपको बताया जाता है तो आप कहती हैं कि हाँ मुझे अब लग रहा है कि मुझे करना चाहिए था। तो आपको उस टाइम क्यों नहीं याद आता है? जब नॉमिनेशन का टाइम था तब आपको क्यों नहीं याद आया कि भैया कुछ लोग हैं यहाँ पे जिनसे जिनको मेरे से प्रॉब्लम है और मुझे भी उन लोगों से प्रॉब्लम है? तब आपको सब कुछ भूल जाता है। लेकिन जब Karan समझा रहा था तो आपको सब याद आ रहा था कि हाँ मुझे करना चाहिए था लेकिन मैंने नहीं किया। तो करणवीर का बेसिकली यही है कि भैया जो मेरे साथ तुम लोग हो, तुम लोग जाग जाओ, थोड़े गेम के अंदर आ जाओ, क्योंकि अब जो सिनेरियो है ना वो सीधा या तो अंदर या तो बाहर ऐसा वाला है। और जो ये टाइम गॉड का टास्क है, आप ये लिख के ले लो, इस सीज़न में करणवीर मेहरा टाइम गॉड नहीं बनेगा। Karan टाइम गॉड बन ही नहीं सकता है, क्योंकि मेकर्स खुद नहीं चाहते हैं कि करणवीर टाइम गॉड बने। नहीं तो अगर मेकर्स चाहेंगे, जिस दिन चाह देंगे कि करणवीर टाइम गॉड बने, उस दिन मेकर्स डिज़ाइन करेंगे इस तरीके से कि Karan टाइम गॉड बन जाएगा। लेकिन ना मेकर्स चाह रहे हैं और घर के अंदर तो आप देख ही रहे हो भाई साहब, एक करण और उसके अगेंस्ट सारे लोग खड़े हो चुके हैं, हर किसी को करण से प्रॉब्लम है। एक शिल्पा जी हैं जो आज बड़ा उन्होंने बहुत बड़ा कलेजा किया अपना और विवियन के जाके जो डोमिनोज थे उसको गिराए। तो ये शिल्पा जी ने आज किया है और करण के अंदर जो ठंडक पहुँची होगी कि वाह शिल्पा जी आपने कर दिखाया, आपने जो कहा वो कर दिखाया। मतलब विवियन के डोमिनोज गिराना और आपके लिए बड़ा मुश्किल होगा और वाकई में शिल्पा जी के लिए बहुत मुश्किल होगा कि वो कैसे विवियन के डोमिनोज गिरा रहे थे। विवियन भी बुलाया उनको कि शिल्पा जी आइए प्लीज़ आइए गिराइए, मैं भी देखना चाहता हूँ कि आप कैसे गिराती हैं। और शिल्पा जी वहाँ बहुत हिम्मत करके पहुँची और बहुत हिम्मत करके उन्होंने उसके डोमिनोज को गिराया और ये क्लियरली दिख भी रहा था। और करण वहाँ पे अप्रिशिएट भी उनको कर रहा था कि शिल्पा जी मान गया, आज तो आपने मेरा साथ दे दिया, आज तो आपने दूसरे बेटे के पीठ पे खंजर घोप दिया। ये वाली चीज़ हमें कंटिन्यू नज़र आ रही थी। सबसे पहले मैं ये जो टाइम गॉड का टास्क था इसके बारे में बात करना चाहती हूँ कि क्या ये टास्क कोई कर सकता था, कोई भी इस टास्क को जीत सकता था? ये टास्क डिज़ाइन ही इस तरीके से हुआ था कि ये टास्क कोई कंप्लीट कर ही नहीं सकता था। जिस तरीके ने, जिस तरीके से बिग बॉस ने रूल बनाए थे कि आपका जो सपोर्टर है वो आपको सपोर्ट कर सकता है और आपके जो अगेंस्ट खड़ा है वो डिस्ट्रॉय भी कर सकता है, तो ये टास्क पॉसिबल ही नहीं था कर पाना। और हम सबने देखा कि भैया ईशा संचालक बनी थी। जब ईशा संचालक बनेंगी, एक बात बताओ तो कैसे ये टास्क किसी और के पक्ष में जा सकता है? नहीं जा सकता है, क्लियरली नहीं जा सकता है। ईशा की मदर जिस दिन आई थी उन्होंने कहा कि बेटा आप संचालक हो, आपको ये पता होना चाहिए कि संचालक का फैसला ही आखिरी फैसला होता है। अब वो फैसला सही भी हो सकता है, वो फैसला गलत भी हो सकता है, तो जो संचालक कह देगा वही होगा। और हम सबने ईशा को कई बार ये कहते हुए सुना भी कि तुम लोग यार प्लीज़ दो चार ये जो डाइस है ना इसको कलेक्ट करके रखो, इसको खड़ा करके रखो, बाकी मैं हूँ, मैं संभाल लूँगी, मैं देख लूँगी, क्योंकि संचालक मैं हूँ। ईशा अपने जगह पे बिल्कुल वो डिटरमाइन थी, बिल्कुल निश्चिंत थी कि मुझे करना क्या है, ये ईशा को पता था। अब जो ये बिग बॉस ने गेम खेला कि आज हम आपके भाग्य के भरोसे छोड़ते हैं, किस्मत के भरोसे छोड़ते हैं, तो देखो किस्मत के भरोसे आप क्या छोड़ोगे बिग बॉस। ठीक है, आपने ये जो स्पिन थी उसको घुमाने वाला टास्क रखा, लेकिन किस्मत भी तो करणवीर के पास आई, लेकिन संचालक कौन था उसका? ईशा थी। करणवीर, बहुत सारे लोगों का ये भी कहना हो सकता है कि करणवीर ने टास्क को परफॉर्म ही नहीं किया। और देखो दिख भी रहा था कि करणवीर बड़ा निश्चिंत होके बहुत आराम से पहले वो वॉशरूम गया, फिर हाथ वाथ धोए उसने, फिर वो आया आके फिर वो परफॉर्मेंस के लिए बैठा, वो जिस तरीके से तकिया वकिया लगा के आराम से लेट के राजा साहब जैसे टास्क को परफॉर्म कर रहा था, घर में सभी लोग बोल रहे थे। यामिनी बोल रही थी, श्रुतिका बोल रही थी, अविनाश बोल रहा था, ईशा बोल रही थी, सभी कह रहे थे कि करण टास्क को तो कर ले। तो कहता है कि तुझे मौका नहीं मिलता, आज मैंने मौका दिया है। हाँ ईशा ने मौका दिया था, क्लैप फॉर that. Isha ने करणवीर को मौका दिया था, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। लेकिन क्या वो टास्क करण कर पाता? कर पाता, आप ही बताओ। नहीं कर पाता। उसने बिल्कुल परफेक्ट किया कि भाई मैं एक लगा रहा हूँ, तू एक निकाल, मैं एक लगा रहा हूँ, तू एक निकाल। और अगर अगर वो दो चार लगा भी देता लड़ झगड़ के सबसे, तो क्या वो जो सामने अविनाश बैठा हुआ था, विवियन था, और जो बाकी के लोग थे, ईडन थी, श्रुतिका थी, क्या वो लगने देते? नहीं लगने देते, बल्कि वहाँ पे लड़ाई झगड़े और होते, धक्कम धुक्की और होती। जैसे विवियन और दिग्विजय पानी में गिरे, वैसे ही किसी के सिर पे लगती, किसी के हाथ पे लगती, किसी के पैर पे लगती। बस ये टास्क यही था और यहाँ पे कुछ हो ही नहीं सकता था। इस टास्क का कोई विजेता बन ही नहीं सकता था। इस टास्क का विजेता कोई तभी बन पाता जैसे कि ईशा ने बनाया, जैसा कि ईशा ने बनाया रजत को। और मैं ये कहना चाहूँगी कि रजत जिस तरीके से हमें नज़र आया कि रजत ईशा की टीम को जाके ज्वाइन कर लिया उसने करण को हराने के लिए, तो चलो आज उसको उसका बैक मिला, वापस मिला, और आज रजत को ईशा ने ही टाइम गॉड बनाया। ये चीज़ भी हमें बहुत क्लियरली देखने को मिली कि ईशा ने ही रजत को टाइम गॉड बनाया। अच्छा, रजत और दिग्विजय के बीच में भी एक झगड़ा हुआ। ये झगड़ा शुरू कहाँ से हुआ? दरअसल करणवीर की बारी आई, करणवीर वॉशरूम में चले गए। दिग्विजय ने सोचा कि लाओ मैं ले जाके उसकी ब्रिक्स लगा देता हूँ और मैं शुरुआत करता हूँ, तब तक वो आ जाएगा। बिल्कुल सही सोचा दिग्विजय ने, क्योंकि दिग्विजय करण का बहुत अच्छा दोस्त है, करण को दिग्विजय बहुत मानता है, और उसने बिल्कुल सही सोचा और वो जाके कर रहा था। अब पीछे से रजत ने आके उस पर लात मारी कि हाथ हाथ मारा, I think, जहाँ पे मे बी दिग्विजय को लगी हो, लेकिन दिग्विजय वहाँ पे उसके अगेंस्ट खड़ा हो गया रजत के। ऑब्वियसली खड़ा होना बनता भी था, क्योंकि रजत अगर उसके अगेंस्ट है तो वो भी उसके अगेंस्ट खड़ा होगा, और वहाँ पे धक्कम धुक्की चालू हुई। लेकिन मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगी कि उस धक्के में अगर कोई दूसरा बंदा होता दिग्विजय की जगह, तो भाई रजत ऐसे छोड़ने वाला नहीं था उस बंदे को, बिल्कुल भी ऐसे छोड़ने वाला नहीं था जैसे आज उसने दिग्विजय को छोड़ा। वो ले जाके वो खंभे पे खड़ा कर देता, जिस तरीके से अविनाश को उसने दो तीन बार खंभे पे खड़ा किया है, वो क्लियरली वो लिटरली खड़ा कर देता है। लेकिन सिर्फ उसका भाईचारा उसको याद आ जाता है, उसकी उसका जो जाट जाट भाईचारा है वो उसको याद आ जाता है, और उसने दिग्विजय के साथ वो वाली ट्रीटमेंट नहीं की। नहीं तो दिग्विजय ने भी धक्का मारा, रजत ने भी धक्का मारा, बल्कि जो रजत का धक्का होता ना, अगर सामने कोई और होता दिग्विजय के, तो वो और भी तेज और जोरदार होता, बल्कि एक नहीं दो चार धक्के होते। लेकिन रजत को ये बात अच्छे से याद है कि दिग्विजय मेरा भाई है, और कहीं ना कहीं दिग्विजय के लिए रजत के मन में एक सॉफ्ट कॉर्नर है और वो दिखता है। वो रजत चाहे कितनी भी छुपाने की कोशिश करे, और अब वो और दिग्विजय के अगेंस्ट भी खड़ा हो गया, लेकिन फिर भी उसके आँखों में दिखता है कि वो दिग्विजय के लिए फील तो करता है कि भाई ये मेरा भाई है और वो उसे लड़ना नहीं चाहता है। लेकिन दिग्विजय दिग्विजय नहीं मानता और Rajat को कुछ भी, वो उसका क्लियर है कि मैं बिल्कुल अलग हूँ इससे, मैं इसके साथ कोई गेम नहीं खेलना चाहता। तो अब देखो ये दिग्विजय की कॉल है, उसको भी हम गलत नहीं कह सकते, उसका नहीं मन है Rajat के साथ खेलने का, लेकिन Rajat की आंखों में दिग्विजय के लिए दिखता है कि फीलिंग्स हैं, वो उसको अपना भाई मानता है और इसीलिए आज ये जो लड़ाई झगड़ा हुआ है उसमें Rajat का जो रिएक्शन था वो लाउड था, लेकिन लाउडर नहीं था, नहीं तो उसका रिएक्शन लाउडर भी हो सकता था। और आप सबने पहले भी देख रखा है कि Rajat अविनाश को किस तरीके से उसने खंबे पे खड़ा किया था, विवियन की कान में जिस तरीके से जाके वो बोला था, वो सारी चीज़ें भी आप अगर याद करो तो आपको याद आएगा, लेकिन आज उसने ऐसा कुछ भी नहीं किया है। तो ये चीज़ें भी बड़ी क्लियरली दिख रही थी। और वो दिग्विजय का क्यों नहीं गिरा है, क्योंकि ऑब्वियस ही बात है वो Karan की ब्रिक्स लगा रहा था। फर्स्ट ऑफ ऑल वो Karan की ब्रिक्स लगा रहा था और Karan से Rajat को है प्रॉब्लम और उसने ठान रखा है कि मैं Karan को टाइम गॉड नहीं बनने दूंगा, Karan को टाइम गॉड नहीं बनने दूंगा। इसी चक्कर में उसने विवियन से भी जाके हाथ मिला ली है और हर बार वो सफल भी हो रहा है कहीं ना कहीं, ये भी बड़ी देखने वाली बात है। तो ये चीज़ें भी नज़र आई। अच्छा, एक श्रुतिका का भी झगड़ा हुआ, मुझे समझ नहीं आ रहा कि ये श्रुतिका को कहीं ना कहीं से घूम के फिर के इधर से उधर से वो आ ही जाती है ये दोस्ती यारी फ्रेंडशिप वाले मैटर पे। और आज फिर उसका झगड़ा हुआ करणवीर के साथ, जहाँ पे करणवीर ने ये भी एक लाइन बोली, उससे पहले जो श्रुतिका ने बोला कि दो लड़कियों के पीछे से खेलता है या दो लड़कियों को खड़ा कर दिया, आ, खेल नहीं सकता है, आ, बहुत सारी चीज़ें श्रुतिका ने बोली, पर्सनल अटैक की कि बेकार है ये, आ, घर में कुछ नहीं कर रहा, आज देखो टास्क मिला है तो उसमें भी कुछ नहीं कर पा रहा, खेल ही नहीं रहा, एफर्ट्स ही नहीं लगा रहा। तो श्रुतिका ने भी बहुत सारी चीज़ें गलत गलत बोली, जहाँ पे करणवीर का देखो एक ही चीज़ है, वो तुम्हें गंदा नहीं बोलेगा, लेकिन अगर तुम उसको गंदा बोलोगे तो वो एक्सट्रीम लेवल का गंदा बोलेगा। मैं ये नहीं कहूँगी कि करणवीर ने जो ये सूसू वाली बात बोली कि जा बग्गा को सूसू करा, ऐसी वाली बात सही थी, बहुत गलत बात थी, Karan को नहीं बोलनी चाहिए थी। लेकिन करणवीर का सिंपल सा है, वो तुमको नहीं बोलेगा, वो तुमको नहीं छेड़ेगा, लेकिन तुम छेड़ोगे तो वो तुमको छोड़ेगा नहीं और बड़ा एक्सट्रीम करेगा वो, और उसके बाद आप चुप हो जाओगे। उसके बाद आपने देखा कि जब श्रुतिका को उसने ये वाली लाइन बोल दी, फिर श्रुतिका का एक अलग ही विक्टिम कार्ड वहाँ पे वुमेन कार्ड आ गया कि मेरा पति भी देख रहा होगा, मेरा बच्चा भी देख रहा होगा शो, Karan ने ऐसा कैसे बोल दिया। तो श्रुतिका जी आपको भी सोचना चाहिए, जब आप बोल रहे थे कि जैसे आप दो लड़कियों के पीछे से खेलता है या दो लड़कियों को आगे कर दिया, आपने आराम से बैठा हुआ है, इस तरीके की जब आप बातें कर रहे थे तो वो दो लड़कियाँ यानी कि शिल्पा जी, जिसको आप मदर फिगर बता रहे थे कुछ ही देर पहले के लिए, कुछ ही देर पहले जब आप विवियन करण को कंपेयर कर रहे थे तो शिल्पा जी को मदर बता रहे थे। तो जब आप उसको मदर फिगर बता सकते हो थोड़ी देर पहले, फिर वो मदर फिगर अचानक से लड़कियाँ कैसे हो सकती हैं? तो ये आपको भी तो तय करना चाहिए ना, थोड़ा सा तो तय करना चाहिए। तो श्रुतिका आप भी गलत तो थी, लेकिन बाद में जो आपने वुमेन कार्ड खेलने की कोशिश की कि मेरा पति देख रहा है होगा शो, मेरा बच्चा देख रहा होगा, डेफिनेटली देख रहे होंगे लोग ना, देख ही रहे होंगे, वो भी तो देख रहे होंगे कि हमारी श्रुतिका क्या कर रही है शो के अंदर। तो श्रुतिका आपकी भी थोड़ी गलती तो है और ये चीज़ हमें बड़ी क्लियरली दिखती है। बाद में चुम गई आपसे बात करने के लिए, लेकिन आपने चुम को ये कह के हटा दिया कि मुझे तुझसे कोई बात नहीं करनी है, बहुत जल्दी आ गई तू मेरे से बात करने के लिए, तुम्हारी यही दोस्ती है, तुम करण को डिफेंड करते हो, तुम जाओ यहाँ से। देखो श्रुतिका बहुत टाइम से बिल्कुल भरी पड़ी है और चुम के साथ उसकी कोई दोस्ती नहीं है, उसके मन में अब चुम के लिए भी कोई अटैचमेंट नहीं है। और जहाँ तक रही बात करणवीर की कि वो चुम को श्रुतिका से दूर कर रहा है, तो हाँ कल आप सबने देखा होगा कि श्रुतिका के पास चुम जाके थोड़ी देर के लिए बैठी और उसके बाद चुम आके बोलती है कि वो अंडे के लिए श्रुतिका बोल रही थी कि हम अंडे क्यों नहीं रख देते हैं, टाइम गॉड को क्यों नहीं दे देते हैं। उसके बाद से करण को समझ में आया कि भाई ये श्रुतिका के इन्फ्लुएंस में अलग ही बात बोलती है, अगर ये श्रुतिका का इन्फ्लुएंस ना हो तो ये कुछ और होती है। और उसके बाद से करण ने डिसाइड कर लिया कि अब मैं चुम को श्रुतिका के साथ नहीं रहने दूंगा। आपने देखा होगा कि रात को कैसे वो उसको चुम को उसके बेड पे भी नहीं जाने दिया। उसने कहा कि नहीं तुम यहीं सो, यहीं सो, मुझे अच्छा लग रहा है। और बाद में इस बात को श्रुतिका ने डिकोड भी किया कि वो करण ऐसा उसने बोला कि मुझे तुम्हारे साथ, मतलब तुम मेरे पास सो, मुझे अच्छा लग रहा है। तो वो इस तरीके से कर रहा है कि डायरेक्ट वो चुम को नहीं बोलेगा कि तुम श्रुतिका से दूर हो, लेकिन वो दूसरे तरीके से बोलेगा। और वाकई में ये चीज़ करण कर रहा है क्योंकि करण को ये बात समझ में आ चुकी है। और चुम भी देखो कहीं ना कहीं करण और शिल्पा के साथ रहना चाहती है ओवर श्रुतिका, ये चीज़ क्लियरली नज़र तो आती है। आ, ये वाला टॉपिक हो गया। अच्छा, घर के अंदर एक सारा भी है। सारा अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से कभी चुड़ैल बनती हैं, कभी भूत बनती हैं, कभी सारा आ, किसी के बाल भी नोच देती हैं, कभी सारा किसी पे टिश्यू भी फेंक देती हैं, कभी सारा अविनाश ईशा एलिस को बहुत गंदा गंदा भी बोल देती हैं। और आज सारा ने क्या किया दिग्विजय के साथ, दिग्विजय ने जो जवाब दिए सारा को, वो मैं ये नहीं कहूँगी कि दिग्विजय ने गलत दिए, क्योंकि सारा जिस तरीके का ट्रीटमेंट दे रही थी दिग्विजय को, उस तरीके से बिल्कुल सही बोला दिग्विजय ने। हाँ, अब आप बाप पे जाओगे तो वो आपके बच्चों पे गया, माँ पे जाओगे, ये सारी चीज़ें देखो गलत तो है, दोनों तरफ़ से गलत है, लेकिन बस यही बात है ना कि स्टार्ट किसने करी, तो सारा ने स्टार्ट करी, तो वापस से जवाब देना दिग्विजय का बनता था और दिग्विजय ने उस जवाब को दिया। लेकिन अगर सही गलत देखने जाए तो भैया बाप, माँ, बच्चे, ये सब लाने की ज़रूरत ही नहीं है शो में। शो में आप लोग आए हो तो आप लोग अपनी अपनी बात करके लड़ लो ना, लेकिन आप लोग को तो बाप पे जाना है, माँ पे जाना है, तो ये सारी चीज़ें सारा जी बहुत गलत है आपकी। और आपने लोगों को समझ क्या रखा है मुझे समझ नहीं आ रहा, और आपने बिग बॉस को भी क्या समझ रखा है? आपको लग रहा है कि बिग बॉस को पता नहीं चल रहा है कि आप जिस तरीके से नॉमिनेट होती हैं, और नॉमिनेट होते के साथ ही आपका एक अलग रूप आ जाता है, क्योंकि आपको पता होता है कि भैया अगर कुछ करेंगे नहीं इस हफ्ते, घर में हंगामे नहीं काटेंगे तो बाहर हो जाएंगे। तो क्या आपको लगता है कि बिग बॉस आपके ये हंगामे काटने से, आपके लड़ाई झगड़े करने से, आपके कलेश करने से रुक जाते हैं, आपको रोक लेते हैं? नहीं, आपको बहुत अच्छे से डिकोड कर लिया है सभी लोगों ने, और बाहर बैठी जनता, हमने भी डिकोड कर लिया है कि सारा जब नॉमिनेट होती है तो सारा यही कलेश पाती है घर में, और आप वही कलेश करती हुई नज़र आ रही हो, और बहुत बुरी दिख रही थी सारा आप वाकई में। और जिस तरीके से आज आप शिल्पा के भी बाप पे चली गई ना, वो भी बहुत गलत था। और अगर आपको लग रहा हो कि इस वीकेंड के वार पे आपकी चर्चा नहीं होगी, तो मुझे लग रहा है कि होगी भाई, होगी, इस वीकेंड के वार पे चर्चा होगी, क्योंकि आज इस बार ना आपने बहुत सारे लोगों के बाप को न्योता दे दिया है, तो अगर दिया है तो आपको भी वीकेंड के वार पे न्योता दिया जाएगा और आपसे पूछा जाएगा कि इतना आप बाप पे क्यों जा रही हैं लोगों के सारा जी। ये वाली चीज़ सारा के मैटर में मैं ये कह सकती थी। वो रात से ही वो परेशान थी कि भैया दिग्विजय का मीट चुराऊंगी मैं, और मतलब उसके पास जो मीट था नॉनवेज वो चुराऊंगी और उसको मैं बनाऊंगी। वहाँ पे दिग्विजय ने सही किया कि तुम हमसे पूछ के लेना भी प्रेफर नहीं करती थी, यहाँ तो तुमने छुपा के ले लिया और बना भी लिया और खा भी लिया, तो ये तो बड़ी अजीब सी बात है। और ये आपने किया क्योंकि आपको मुद्दा चाहिए था कि यहाँ से मुद्दा पनपेगा, फिर उसमें थोड़ी सी चिंगारी उठेगी, फिर पहले धुआं उठेगा, फिर चिंगारी उठेगी, फिर आग भड़केगा, और वो सब कुछ हुआ सारा जी। तो ये सारी चीज़ें हो रही हैं घर के अंदर। बाकी आज का एपिसोड काफ़ी मुझे इंटरेस्टिंग लगा। ईशा ने बहुत अच्छा किया, Evil Eisha Evil Eisha ने बहुत अच्छा किया टाइम गॉड बना के Rajat को, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है ना, जिसके हाथ में पावर, जिसकी लाठी उसकी भैंस, आपने सुनी होगी कहावत। तो बस ईशा के हाथ में पावर थी, ईशा ने बना दिया। कम से कम ईशा को ये बात समझ तो आती है कि भैया ये मेरे दोस्त हैं या ये मेरे शुभचिंतक हैं, इन्हीं को मैं बनाऊंगी, सामने वाली टीम को नहीं बनाऊंगी। शिल्पा जी को वाकई में ईशा से सीखना चाहिए कि दोस्ती कैसे निभाते हैं। भले ही वो एविल ईशा लग रही हो, लेकिन एटलीस्ट दोस्ती तो निभा रही है ना अपनी। बस बिग बॉस के घर में यही रिश्तों की ज़रूरत है, इसी रिश्तों की क्लैरिटी की ज़रूरत है, और ये सब कुछ होता हुआ नज़र आ रहा है। बाकी कल के एपिसोड में हम देखेंगे कि घर के अंदर कैसे लोग आ रहे हैं, बाहर से श्वेता सिंह आ रही हैं, अनुराग कश्यप आ रहे हैं और बाकी भी लोग आ रहे हैं।
और वो लोगों के सवाल, बाकी घर वालों के जवाब, ये सब देखने में बहुत मज़ा तो आएगा ही एपिसोड में। बाकी मुझे लग रहा है कि एपिसोड्स काफ़ी इंटरेस्टिंग हो रहे हैं, अब इंटरेस्ट बढ़ता जा रहा है शो को देखने में कुल मिला के। तो चलिए ये रहा मेरे हिसाब से आज के एपिसोड का रिव्यू। थोड़ा सा इसको शॉर्ट ही रखते हैं, स्वीट रखते हैं। बाकी साढ़े बारह होने वाले हैं, अब मुझे भी आ रही है नींद, मैं भी जा रही हूँ सोने। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए।